तो यार क्या हाल है आज हम बात करेंगे विद्योत जामवाल की मूवी IB71 की बारे में जिसका आज ही ट्रेलर रिलीज हुए है और उस ट्रेलर को देखने के बाद एक ही बात निकल रही है मन से वाओ क्या ट्रेलर बनाया है आनि बेसिकली इंडो पाकिस्तान वार की है जो 1971 में हुआ था और उसमें जो पाकिस्तान ने हमारे आज तक का सबसे बड़ा सरेंडर वर्ल्ड वार टू के बाद जो किया था नाइंटी टू थाउजन सोल्जर्स के साथ सरेंडर किया था धाका रीजन में बांगलादेश में आप लोग सोच रहोगे यार एक और नहीं स्पाय इसमें क्या नाया होगा वही इंडिया पाकिस्तान दिखाएंगे बट नहीं यह जो स्टोरी है ही ट्रू इवेंट्स पर बेस्ट है इस मूवी के डिरेक्टर भी वही है जिन्होंने गाजी अटाइक डिरेक्ट की थी वो भी एक प्रियोटिक मूवी थी 1971 में सेट थी यह वो विद्युत जामवाल कर रहे है जो देव जामवाल का करेक्टर प्ले कर रहे है जो पूरे ऑपरेशन को हेड करेंगे और उसको आगे ऑपरेट करेंगे और कैसे वो अपनी चालाकी से पाकिस्तान को कंफ्यूज करके उस वार को जीतेंगे और उसमें पाकिस्तान के साथ साथ चाइना का क्या involvement रहेगा वो भी हमें इस movie में दिखाया जाएगा movie तो बहुत interesting होने वाली है trailer को देखके तो baby जैसी feels आ रही है जिसमें बहुत सारे twist and turns होंगे 3 nations involved हैं, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना 30 agents को लेके 10 दिन में एक top secret mission को अन्जाम देना है trailer देखके तो काफी अच्छे vibes आ रहे हैं की पाकिस्तान की airspace कैसे block करी जाएगी और वो पाकिस्तान से ही करवाई जाएगी movie 12th May को release होगी विद्यो जामवाल ऐसा producer भी debut करेंगे अब विद्यो जामवाल ऐसा producer भी debut होने लगा producers का भी debut होने लगा विद्यो जामवाल के action scenes हो भी अच्छे से दिखाए जाएगे क्योंकि वो उनकी speciality है और मुझे नहीं लगता कि वो miss होगी विद्यो जामवाल जैसे actor का action देखने के लिए शायद वापिस audience theater की तरफ आने लगे यार यह था मेरा review IP71 के trailer का अगर आपको यह video पसंद आईए तो इसे like करिए, share करिए इसे अपने दोस्तों के साथ और comments में मुझे बताइए कि आप कितना excited है यह movie को देखने के लिए और आपको यह trailer कैसा लगा और क्या आप इस movie को थेटर में देखना चाहेंगे and until next time मैं मिलता हूँ आपको next video में